सो हे गाइस, मेरा नाम है sunny और मैं हूँ एक फिल्म मेकर इंडिया से। एंड फाइनली मैं इस वीडियो में प्रेजेंट करने जा रहा हूँ, मैं इस वीडियो में अनाउंस करने जा रहा हूँ मेरे लाइफ का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट, मेरे लाइफ की सबसे बड़ी short film series, मेरे लाइफ का सबसे बड़ा ड्रीम, जिस ड्रीम ने मुझे आज इस काबिल बनाया कि मैं उस फिल्म को बना सकूँ, मैं उस फिल्म को पूरा कर सकूँ। एंड उस ड्रीम की वजह से ही आज मैं एक फिल्म मेकर हूँ। तो फाइनली मैं प्रेजेंट करने जा रहा हूँ मेरे लाइफ का सबसे बड़ा ड्रीम, मेरे लाइफ का सबसे बड़ा project, Moksh fantasy film series. तो मुझे अगर मुझे माफ़ करना अगर मैं अच्छे से ना बोल पाऊँ, क्योंकि this video is totally unscripted and मैं इसे मेरे पूरे दिल से बनाना चाहता था एंड उन बातों को बन-, बताना चाहता था जो असल में मेरे मन में है। So this video is, uh, basically announcement but, uh, in a simple way. So मैं मेरे थॉट्स को शेयर करना चाहता था for, uh, for this, uh, project Moksh, a fantasy film series of fantasy world. So मेरे से कहीं पे भी गलती हो तो मुझे माफ़ करना, मैं पहले ही बहुत थका हुआ हूँ क्योंकि job, uh, because of the job, freelancing and the late night editing of YouTube videos and preparation for short films. So काफ़ी कुछ है जो चल रहा है मेरे साथ मेरे लाइफ में। But I have a obsession, मतलब मुझे ऑब्सेशन है एक यूट्यूबर बनने का। YouTuber means, uh, YouTuber in the sense कि मुझे जिस चीज़ ने यूट्यूब, यूट्यूब पर लाया वो एक, वो मेरा ड्रीम ही था। सो I am totally tired now but I want to make this video. तो ये वीडियो मैं कल ही बनाने वाला था but because of the tiredness तो मैं वो वीडियो नहीं बना पाया कल। मतलब ये आज वीडियो अपलोड हो जाती थी बट ये नहीं हो पाई, सो उसके लिए सॉरी। सो बढ़ते हैं वीडियो की ओर एंड देखते हैं what is the Moksh and what is the what is my biggest project of my life. तो सबसे पहले ये कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि ये वीडियो कोई देख रहा हो या ना देख रहा हो। मेरा काम है यूट्यूब वीडियो बनाना एंड उसे अपलोड करना एंड जो भी चीज़ें हैं उन्हें बताना। अब उन्हें कोई देख रहा हो या ना देख रहा हो, एंड मुझे पता है कि अगर आप मे बी अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हो या मुझे फॉलो करते हो या मुझे पहले से देखते आ रहे हो तो आप ये वीडियो ज़रूर देख रहे होगे। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल आपका दिल से शुक्रिया, thank you for watching this video, for watching me, because मेरे पास इतनी कोई रीच नहीं है एंड मुझे उसकी फ़िक्र भी नहीं है क्योंकि मुझे पता है कि एक दिन ये सब आने वाला है एंड हो ही जाएगा। But you are guys only my inspiration to make this film, to make this movie series. So what is the Moksh and what is the my biggest project. कहानी शुरू होती है मेरे बचपन से, जहाँ मैंने मेरा पूरा बचपन Harry Potter, Lord of the Rings, Ben Ten, Narnia और इसी तरह के कई फैंटेसी फिल्म्स को, फैंटेसी फैंटेसी मूवीज़ को देख के देख के गुजारा। एंड मूव मेरा पूरा जो बचपन है वो इसी चक्कर में गया। मतलब फैंटेसी वर्ल्ड्स, फैंटेसी दुनिया, वो जादू, वो वो जादूगर, वो वो सभी चीज़ें जो एक फैंटेसी दुनिया में है, जो आपने हैरी पॉटर में देखी, जो आपने लॉर्ड ऑफ द रिंग्स में देखी, वो राक्षस, वो देव, वो अलग अलग दुनिया, उसके अंदर उन उन सभी चीज़ें, वो सभी चीज़ें जो एक उस मूवीज़ में थी, बेन टेन से लेके हैरी पॉटर से लेके लॉर्ड ऑफ द रिंग्स से लेके Narnia and the Witcher, all the fantasy movies जो मैंने देखी एंड जिसे मैंने अपनी दुनिया मान लिया था कि मैं भी एक दिन उस दुनिया में जाऊंगा या वो सब चीज़ें करूंगा जो मैं करना चाहता था, लाइक जादू एंड ऑल दोज थिंग्स जो एक फैंटेसी दुनिया में है। फाइनली मुझे पता चला कि ये सब एक सिर्फ कहानियाँ थी एंड uh, सिर्फ एक स्टोरीज थी, सिर्फ एक मूवी थी। बट मेरे लिए वो मूवीज़ से बढ़कर था, मतलब बढ़कर थे वो सारी जो चीज़ें, वो Harry Potter, Lord of the Rings and वो सारी फैंटेसी मूवीज़ मेरे लिए मूवीज़ से बढ़कर थी। एंड मैंने ठान लिया था कि मैं भी उस दिन, मैं मतलब मैं भी एक दिन उस दुनिया में जाके रहूँगा। बट जैसे मैं बड़ा हुआ, मुझे जैसे पता चला कि ये सब एक झूठ है, तो मैंने खुद से सिर्फ इतना कहा कि अगर मैं उस दुनिया में नहीं जा सकता तो उस दुनिया को मैं खुद बनाऊँगा। And here I come with a thought, with a story. So ये स्टोरी है हमारे एंशियंट टाइम की। तो जो मोक्ष की दुनिया में दिखाना चाहता हूँ, जो मोक्ष की दुनिया में बताना चाहता हूँ, वो दुनिया है त्रेता युग की। Because मुझे बचपन से बेसिकली एंशियंट जो टाइम था वो बहुत पसंद आता था। मतलब मुझे इंटरेस्ट था कि एंड मुझे ऐसा आज भी ऐसा लगता है कि कभी कभार कि मैं उस दुनिया में जाना चाहता हूँ एंड उस वक्त को जीना चाहता हूँ जिस दुनिया में भगवान राम थे, भगवान कृष्ण थे। सो ये बातें बहुत ही इमेजिनरी लग रही होगी आपको कि उस दुनिया में जाना चाहता हूँ, वो दुनिया बनाना चाहता हूँ, because ये इमेजिनरी है। क्योंकि एक मूवी बनाने के लिए आपको एक पूरा टोटल इमेजिनर बनना पड़ता है एंड इमेजिनेशन में जीना पड़ता है। And that's why I suffer in imagination. I love to make films through my vision and concept. That's why I suffer in imagination. So film making की बनने की चाहत ने मेरा दिमाग कुछ ज़्यादा ही ख़राब कर दिया था। And but because of the because of my childhood कि मैंने बचपन से रामायण, महाभारत, श्री राम जी की कथा, हनुमान जी की कथा, भगवान शिव की कथा, श्री कृष्ण का, श्री कृष्ण की गाथा, ये सबको सुना है, इन सबको देखा है। देखा मीन्स कि in books, in movies, in serials, in cartoons, so इन सबको देखा है। एंड उसी वजह से मुझे और मोटिवेशन मिलता गया कि मैं, हाँ, मैं फ्यूचर में मेरा खुद का एक, खुद की एक फ़िल्म बनाऊंगा, खुद की एक दुनिया बनाऊंगा एंड प्रेजेंट करूंगा मेरे कल्चर को जैसा मैं बनाना चाहता हूँ, जिस फैंटेसी वर्ल्ड को मैं जीना चाहता हूँ अब मैं उसे मेरी तरह बनाऊंगा। And finally I write, I wrote a film series Moksh, a fantasy world. So what is the Moksh, a fantasy world? So basically Moksh एक, मतलब मोक्ष तो एक प्रोटैगोनिस्ट का नाम है, मतलब जो हमारा मेन हीरो है उसका नाम है मोक्ष। बट यहाँ मोक्ष का अर्थ ख़त्म नहीं होता। मोक्ष का अर्थ उस जब film series आएगी तो आपको धीरे धीरे मोक्ष का जो असली मीनिंग है वो समझ में आ ही जाएगा। बट मैं थोड़ी फार चीज़ें बताना चाहता हूँ अबाउट this project. सो इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई 2018 से। बेसिकली मुझे बनाना था इस प्रोजेक्ट को, मुझे एक्ट करना था खुद को एज अ प्रोटागोनिस्ट, मतलब मुझे खुद को उस दुनिया में उस दुनिया में जाना था। That's why I love to make films, acting and action and cinematic, cinematography, editing. I love all those things. And इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई 2018 से। 2018 से मैंने मेरा film making career finally start किया आफ्टर my twelfth. सो 2018 से ऐसा नहीं था कि मुझे सब कुछ आने लगा था, मुझे कुछ भी नहीं पता था, मुझे ये भी नहीं पता था कि एनिमेशन होता क्या है, vfx होता क्या है, एडिटिंग होती क्या है। एंड uh, हर वो चीज़ जो मुझे चाहिए थी इस फिल्म को बनाने के लिए। मुझे कुछ भी नहीं पता था, बट मुझे सिर्फ इतना पता था कि ये सारी चीज़ें जो हैरी पॉटर है, जो लॉर्ड ऑफ द रिंग्स है, जो बेन टेन है एंड लॉर्ड मतलब जो Witcher, all those fantasy movies, ये इस दुनिया के किसी स्टूडियो में बने हुए हैं। सो, मैं ऐसा सोचता हूँ कि अगर कोई इस दुनिया में अगर कोई इंसान है जो कि इन इन सारे चीज़ों को बना सकता है तो मैं क्यों नहीं बना सकता। एंड तभी से मेरी शुरुआत हुई एनिमेशन के दुनिया में, vfx के दुनिया में। सो बेसिकली मैं खुद को फिल्म मेकर से ज़्यादा एक vfxartist कहता हूँ। एंड आपको भी पता होगा कि why I am a different creator as a vfxartist, अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो। क्योंकि मैं जैसी दुनिया दिखाना चाहता हूँ वो vfx के बिना कुछ नहीं, क्योंकि मेरे पास कोई हाई बजट नहीं है, मेरे पास कोई सेट बिल्डर नहीं है, मेरे पास कोई डिज़ाइनर नहीं है, मेरे पास कोई नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं है, जो भी हूँ मैं अकेला हूँ। एंड मुझे पता था कि उस अगर उस लेवल का मुझे काम दिखाना है, एंड एंड मेरा मेरी ऐसी भी मैं, मुझे मेरा ऐसा भी नहीं था कि मुझे सिर्फ सिंपली उस दुनिया को दिखाऊंगा, मतलब जंगल में जाऊंगा एंड कुछ भी करूँगा एंड उस दुनिया का फील दूंगा, नहीं। मुझे टोटली vfx के साथ, टोटली त्रेता युग के एनवायरनमेंट के साथ, उन सारे उस त्रेता युग के क्रिएचर्स के साथ, उन सारे चीज़ों को दिखाना था। एंड ये चीज़ें नामुमकिन थी vfx के बिना। सो, इसलिए मेरा जो मेन गोल था वो था vfx को सीखना, because एडिटिंग तो मैं सीख लूँगा, filmmaking मैं सीख लूँगा, सिनेमाटोग्राफी सीख लूँगा, बट vfx को सीखना बहुत हार्ड है। हाँ, बाकी सारे चीज़ों को भी सीखना बहुत हार्ड है, बट vfx सीखना एक अलग चीज़ है। vfx आप vfx में आप एक अपनी दुनिया बना रहे हैं, आप अपनी एक दुनिया बना रहे हो एंड उस चीज़ को सीखने के लिए बहुत टाइम देना पड़ेगा। And but for the reminder, अगले वीडियो में मैं एक ऐसा सॉफ्टवेयर का इंट्रोडक्शन लाने वाला हूँ जो हमारा मेन सॉफ्टवेयर होने वाला है, जी जो बाप है इस इस इंडस्ट्री का, vfx इंडस्ट्री में बाप सॉफ्टवेयर है, बट उस चीज़ को बाजू में रखते हैं। And let's talk about this project. So 2018 से मेरी स्टार्टिंग हुई एनिमेशन एंड vfx की दुनिया में। सो, मैंने काफ़ी सर्च किया, मतलब मैंने काफ़ी रिसर्च की कि how to become a film maker, how to become a vfxartist, how to start the career in animation and vfx. Because मेरी मेन प्रॉब्लम ये थी कि मुझे ना तो vfx के कंपनीज़ में जॉब करना था मुझे ना तो एडिटिंग की कंपनी में मतलब एडिटिंग की कोई फील्ड में जॉब करना था, मुझे जॉब ही नहीं करना था इस फील्ड में। मैंने इस फील्ड को सीखा सिर्फ और सिर्फ मेरे इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए। मतलब अगर आप सोचते हो कि मुझे कोई बड़ी कंपनी में जॉब करना है अच्छे से vfx सीख के, सो ऐसा नहीं है। मैंने सिर्फ उस एक सपने को, उस एक फ़िल्म को बनाने के लिए इतना सब कुछ सीखा। हाँ, करंटली मैं जॉब कर रहा हूँ, but because of to collect, मतलब उस बजट को इकट्ठा करने के लिए, उस सारे चीज़ों को करने के लिए। अभी तो मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ उस फिल्म को बनाने के लिए यार। तभी मैंने इतना सब कुछ किया एंड अभी ज, अभी मैं जहाँ पर हूँ और भी सब बहुत कुछ कर रहा हूँ। सॉरी फॉर द इंटरैक्टिंग, <laughs> मतलब मैं अच्छे से अगर बोल नहीं रहा because ये अनस्क्रिप्टेड है एंड जो भी मैं बोलना चाहता हूँ वो बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। सो आज तक मैं जो भी सीखा हूँ वो यूट्यूब के ज़रिए, वो खुद के ज़रिए, एक्सपेरिमेंट के ज़रिए एंड जब मैं खुद के shortfilms बनाता उसके ज़रिए, shortfilms बनाता था एंड जब भी बनाता हूँ उसके ज़रिए। सो, मेरा कोई टीचर नहीं था, आ, मैंने कोई फिल्म स्कूल में एडमिशन नहीं ली, मैंने कोई फिल्म स्कूल में मतलब नहीं गया एंड किसी इंस्टीट्यूट में से नहीं सीखा। जो भी सीखा है वो सब कुछ खुद से सीखा है। तो मैं बताना चाहता हूँ कि क्या हुआ था, मतलब कि मैंने अज्यूम किया एंड फर्स्ट ऑफ ऑल कि मैंने बहुत रिसर्च की है for making the short film. मैंने रामायण पढ़ी, महाभारत पढ़ी, जो कि मैं बचपन से पढ़ता रहा हूँ, बट मैंने स्पेशली पढ़ी भगवत गीता को पढ़ा एंड हर उस फैक्ट को निकाला जो फैक्ट मैं बताना चाहता हूँ इस शॉर्ट फिल्म के द्वारा कि हाँ ऐसा भी हो सकता है उस दुनिया के अंदर। भगवान राम के जाने के बाद और कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स थी और कौन सी ऐसी कठिनाइयाँ थी जो कि उस दुनिया में आई थी एंड उस अगर उस कठिनाइयों को, उस मुश्किलों को हल नहीं किया जाता या सॉल्व नहीं किया जाता तो आज की दुनिया नहीं होती। सो, ऐसे कई तरह के पार्ट्स हैं, पार्ट्स होने वाले हैं उस short film series में। So Moksh is just a young boy like me, और twenty two years old boy, जो कि जिसके पिताजी एक योद्धा है एंड जो कि युद्ध कला को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। सो moksh एक लड़का है, बट ये कहानी moksh के ऊपर से शुरू नहीं होती। कहानी का नाम moksh है, बट कहानी moksh के ऊपर शुरू नहीं होती। कहानी शुरू होती है उसके पिताजी के ऊपर। उसके पिताजी युद्ध कले में, युद्ध कला में उन, उन उसके पिताजी को महारत हासिल है। एंड इस film series में कई सारे एपिसोड्स होने वाले हैं, कई सारे कैरेक्टर्स होने वाले हैं, कई सारे दुनियाएँ होने वाली है। मतलब दुनिया तो त्रेता युग ही है, बट उसमें भी कई सारे अननेचुरल एंड नेचुरल लोकेशंस होने वाले हैं, फ्लाइंग माउंटेन्स होने वाले हैं एंड केव्स होने वाले हैं। काफ़ी एडवेंचरस ये जर्नी होने वाली है moksh की। सो moksh एक चूजन लड़का है टू दी उस आने वाले तूफान को रोकने के लिए, बट moksh को ये नहीं पता होता एंड, uh, moksh पहले से कोई ताकतवर लड़का नहीं होता। उसकी जर्नी जैसे जैसे शुरू होती है वो वैसे वैसे ताकतवर बनता जाता है। एंड जो चंद्रहास की तलवार आप मैंने आपको कहा था वो उसके पास कैसे आती है एंड वो उसे कैसे मिलती है या वो उसकी ताक-, ताकतों को कैसे अपनाता है या कंट्रोल करता है, या आप सीधा short film series में देख लेना। I am here just for to introduce और announce the my biggest dream this series. So मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं बता सकता about this, but I am finally talking about this project and sorry for the अगर मैंने ढंग से इस वीडियो में बात नहीं की हो, क्योंकि ये वीडियो तो मैं ऐसे ही बनाना चाहता था। मुझे पता है कि ज़्यादा लोग इस वीडियो को नहीं देखेंगे, बट जिसने भी देखा है उनके लिए शुक्रिया, उसके लिए मैं आपका शुक्रिया करना चाहता हूँ। सो एक्चुअली मैं बहुत थका हुआ हूँ, इसलिए मेरे दिमाग भी नहीं चल रहा कि क्या बोलूँ और क्या नहीं, बट मुझे ये वीडियो बनाना था एंड मैंने इस वीडियो को बना लिया एंड मैंने आपको ये बता दिया कि अब से मैं moksh पर काम करना शुरू कर रहा हूँ। moksh पर मैं पिछले तीन चार सालों से काम कर रहा हूँ लगातार। वैसे तो ये मेरे बचपन का सपना है एंड 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी, बट आज, आज से मैं फाइनली इस पर वर्क करने जा रहा हूँ। एंड, uh, जो भी चीज़ें मुझे इसमें लगने वाली है, like camera, crew, gear, actors, uh, मेरा PC upgradation and the locations we want to, uh, show you the realistic world of Treta Yuga. So Treta Yuga की जो एडवेंचरस जर्नी होगी वो मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो में। So be ready for that कि ये देखने के लिए कि उस दुनिया में क्या होगा, उस दुनिया के क्रिएचर्स, राक्षस एंड द वॉरियर्स कैसे होंगे उस युद्ध, अ, और उसमें काफ़ी काफ़ी इपिक सीन्स भी है, काफ़ी बिग बिगेस्ट सीन्स भी है जो कि युद्ध के हैं। महादेव का भी एक पार्ट है जहाँ महादेव का जो पार्ट है वो काफ़ी कंफ्यूजिंग है, मतलब कंफ्यूजिंग मीन्स कि काफ़ी डिफ़िकल्ट है। एंड मेरे दिमाग में अभी इतना कुछ है कि मैं बता भी नहीं पा रहा कि अगर बोलूँ तो बोलूँ क्या। सिर्फ मैं इतना बोलना चाहता था कि just be ready for that and I am only You are guys are my only inspiration and only motivation and only support to make this film series. तो इस वीडियो को अब मैं यही ख़त्म करता हूँ क्योंकि मैंने बहुत कुछ <laughs> पता नहीं मैंने कैसे बोला एंड किस तरह बोला, बट ये एक जेन्युइन बातें थी जो मुझे कहना था आपसे। And sorry for the inconvenience words words sorry because I am very tired. And yeah आज फाइनली मैंने अनाउंस कर दिया कि we are gonna make it, मतलब हम इस पर काम अब अपना शुरू करने वाले हैं। सो, अगले वीडियो में मैं बताने वाला हूँ मैं how I prepare my short film, how the pre production of my short film, कि मैं प्री प्रोडक्शन में क्या क्या करने वाला हूँ, like costumes, characters, gadgets, location, और weapons and lot of the things जो हमें, जिसके हमें रिक्वायरमेंट्स है इस वीडियो में, मतलब uh, इस शॉर्ट फिल्म में, इस शॉर्ट फिल्म में। सो, अभी तो मैं अकेला हूँ एंड मुझे पता है कि शॉर्ट फिल्म बने तक भी मैं अकेला रहूँगा क्योंकि मुझे अकेले को ही शॉर्ट फिल्म को बनाना है, क्योंकि ये मेरा ड्रीम है तो मुझे इस पर अकेले ही काम करना होगा। सो, मैंने filmmaking को सीखा, मैंने सिनेमाटोग्राफी को सीखा, मैंने एडिटिंग को सीखा, मैंने vfx को सीखा एंड मैं और सीखते जा रहा हूँ एंड इस फिल्म को अब मैं बना के रहूँगा। एंड आज से मैं इस फिल्म पर काम करना चालू कर रहा हूँ। एंड uh, करीबन एक साल पहले या डेढ़ साल पहले मैंने फाइनल एक ग्लिम्स टीज़र अपलोड किया था चैनल पर, अगर आपने नहीं देखा तो वो देख सकते हो। सो, उससे आपको एक आइडिया आ जाएगा कि what is the Moksh and what is the Moksh fantasy world. And इसमें कई सारे एपिसोड्स होने वाले हैं, but because of our budget वो एपिसोड को आने में टाइम भी लग सकता है क्योंकि you already know मैं अकेला हूँ एंड मे बी मेरे दोस्त इसमें शामिल हो गए, बट वो सिर्फ परफॉर्मेंस एंड सपोर्टिंग के लिए आएंगे, बाकी सब तो मुझे अकेले करना है क्योंकि I am the only one to make this film. So yeah thanks for your your शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए इस वीडियो में, and thanks for watching this video. And I am I want to just talk about this thing that uh, we are going to make this short film. So yeah, मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में किसी और नए क्रिएटिविटी के साथ। एंड अगले वीडियो में मैं, मैं बताने वाला हूँ pre production things for the Moksh short film that we are going to create it. So yeah तब तक के लिए मैं मिलता हूँ तुम्हें अगले वीडियो में किसी और नए क्रिएटिविटी के साथ। तब तक के लिए as always keep the art in your heart.